बहुत समय पहले एक ब्राह्मण के सात पुत्र और एक पुत्री थी, जिसका नाम वीरवती था। वीरवती अपने भाइयों की इकलौती बहन थी और सभी भाई उसे बहुत प्यार करते थे। शादी के बाद वीरवती ने पहली बार करवा चौथ का व्रत रखा। पूरे दिन भूखी प्यासी रहने के कारण वह बहुत कमजोर हो गई और उसका स्वास्थ्य बिगड़ने लगा। यह देखकर उसके भाइयों को बहुत दुख हुआ और उन्होंने अपनी बहन को छल से भोजन कराने का उपाय सोचा। भाइयों ने पेड़ पर चढ़कर आग का एक गोला जलाया और बहन से कहा, देखो चांद निकल आया है, अब तुम अपना व्रत तोड़ सकती हो। भाइयों की बात मानकर वीरवती ने चांद समझकर उस आग के गोले को देखा और व्रत तोड़ दिया। जैसे ही उसने भोजन किया, उसे दुखद समाचार मिला कि उसके पति का निधन हो गया है। ये सुनकर वीरवती बहुत दुखी हो गई और भगवान से प्रार्थना करने लगी। उसकी सच्ची श्रद्धा और तपस्या देखकर माता पार्वती प्रकट हुई और उन्होंने वीरवती को उसकी गलती का एहसास कराया। माता पार्वती ने उसे करवा चौथ व्रत को विधिपूर्वक करने का सुझाव दिया और कहा कि ऐसा करने से उसका पति फिर से जीवित हो जाएगा। वीरवती ने माता पार्वती के निर्देशानुसार पुनः विधिपूर्वक करवा चौथ का व्रत रखा। उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर यमराज ने उसके पति को जीवनदान दिया। तब से करवा चौथ का व्रत हर साल सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु और सुख समृद्धि के लिए करती हैं। इस प्रकार करवा चौथ का व्रत पति पत्नी के प्रेम और विश्वास का प्रतीक बन गया है।